बाईपास का एरिया है और आईटी पार्क वाला एरिया है, वहाँ से लगातार पिछले कुछ दिनों में ऐसी शिकायतें प्राप्त हो रही थी कि जो ये हाई एंड गाड़ियाँ होती हैं, जैसे बुलेट हैं या महँगी बाइक्स हैं, पल्सर हैं उनकी चोरी हो रही है। इसके चलते एक मुख्य सुराग जो पुलिस को मिला था कि जिस बाइक पे चोर आए थे चोरी करने के लिए, पहले दो लोग जो आए थे साथी, वो बाइक हाईवे तेजाजी नगर से होते हुए देवास की तरफ जाते दिखी थी। इसी के चलते देवास में जो गैंग्स एक्टिव रहती हैं, हमने उनको ट्रेस करना शुरू किया था। तो इसमें एक अच्छी सफलता हमें जो प्राप्त हुई है, उसमें इन देवास के आरोपियों से करीबन छः बुलेट, तीन पल्सर, एक्टिवा, ऐसे करके कुल तेरह वाहन जो हैं ये जब्त हुए हैं। इसमें एक मुख्य बात जो है कि काफ़ी समय से वाहन चोरियों पे नकेल कसने के लिए जो देवास ज़िला है वहाँ से लगातार जो चोरों का मूवमेंट रहता है, इसको रोकने का प्रयास किया जा रहा था, तो ये एक बहुत अच्छी सफलता मिली है। इसमें एक चीज़ और आई है कि इनके मोबाइल से हमें कुछ और नंबर भी मिले हैं। संभवतः हो सकता है कि वो लोग भी इनके कुछ और गैंग मेंबर्स हों जो इस प्रकार की चीज़ों में एक्टिव रहे हों। पिछले कुछ दिनों में जितनी भी बुलेट्स या ऐसी महँगी गाड़ियाँ चोरी हुई हैं, उनके डेटा से हम इनको मैच कराने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या किसी की लोकेशन उन अन्य अपराधों में भी आ रही है। अगर आती है तो उसके ऊपर भी फिर कार्रवाई की जाएगी।
सर इसमें बताया जा रहा है कि ग्राहकों की डिमांड के अनुसार ये वाहन चोरी करते थे। इसका कुछ
जी, ये, ये बात इन्होंने एक्चुअली में कबूली है कि जब इसको बेचते थे, जो इसका डिस्पोजल होता था वाहन का, और उसमें जो बुलेट्स हैं, अभी नई वाली जो बुलेट्स आई हैं, जो रैप्ड मॉडल्स हैं, इन बुलेट्स की डिमांड ज़्यादा है और ये आसानी से खप जाती हैं, और क्योंकि इनकी मार्केट वैल्यू बहुत ज़्यादा है और अगर आप इनको 50% डिस्काउंट में बेचेंगे तो आराम से ग्राहक मिल जाता है। इसी के चलते इन हाई एंड गाड़ियों को चुराने की जो तादाद है वो बढ़ गई थी।
सर इस ओर भी जाँच की जाएगी सर नकली दस्तावेज भी बना के देते थे ग्राहकों को।
जी, ये बात भी एक सही है कि सिर्फ नंबर प्लेट नहीं, जो चेसिस में नंबर होता है उसको मिटाकर उसमें नया नंबर प्रिंट करने के जो औजार जब हमने देवास में इनसे किया था तो उसकी भी चीज़ें मिले थे कि ये नया नंबर प्रिंट कर सकते हैं। तो इसलिए सबसे पहले तो ये जानकारी की जाएगी कि आरटीओ में जो पोर्टल चलता है उसमें इन बुलेट जो जब्त हुई हैं, इनकी जो chassis number, original chassis number था वो वहाँ पर नोट करा दिया जाए कि ये चेसिस नंबर अब किसी और गाड़ी में ना इस्तेमाल हो। तो कभी चेकिंग में अगर कोई गाड़ी पकड़ी जाती है तो फिर वो ब्लैक लिस्टेड दिखती है, जो रेड मार्किंग वाली गाड़ी कहते हैं उसे। तो वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि वरना कोई भी आदमी चोरी की गाड़ी में अगर चेसिस नंबर बदल दे और नंबर प्लेट तो बहुत आसानी से बदल जाती है, तो फिर उस गाड़ी को डिस्पोज करना बहुत आसान हो जाता है।